नमस्कार दोस्तों सागत है एक बार फिर से आप लोगों का मेरे चैनल में दोस्तों नारियल पोशक तत्वों और एंटी ऑक्सिदेंट गुणों से भरपूर होता है इसके सीवन से इम्म्यूटी बढ़ने के लिए पाचन दुरुस्त रहता है इसके साथ ही हमारा वजन कंट्रोल भी रहता है वैसे तो दोस्तों आप लोगोंने अक्सर नारियल पानी पीने के फायदों के बारे में सुना होगा मगर इसकी कच्ची गिरी खाने से भी सेहत को बेमिसाल फायदे मिलते हैं जी रोजाना एक टुकड़ा कच्ची नारियल की गिरी खाने से सेहत को कई फायदे मिलते हैं तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगी नारियल का जो कच्ची गिरी है उसे खाने से आपको क्या फायदा मिलता है और किन चीज़र में फायदा मिलता है तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी लोगों से कहना चाहूंगी अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए तो चलिए अब बात करते हैं टॉपिक पे सबसे पहला इसका जो हमें फाइदा होता है वो होता है हमारे इम्मिन्यूटी के लिए नारियल खाने से इम्मिन्यूटी बढ़ने में मदद मिलती है इसमें मौद अंटी ऑक्सिडेंट, अंटी इफ्लमेंटली, अंटी वेक्ट्रियल, अंटी वेरल आदि गुण रोगों से लड़ने के सक्ति को बढ़ाते हैं हमारे शरीर में वहीं इसका दूसरा फाइदा जो हमें मिलता है वो मिलता है हमारे दिल के लिए नारियल में सैचुरेट फैट अधिक मातरा में होता है एक टुकड़ा नारियल खाने से गुट कोलेस्टरॉल बढ़ने और बैट कोलेस्टरॉल कम होने में हमें मिदद मिलती है ऐसे में हमें दिल संबंदी बिमारियों की चपेट में आने का जो खत्रा है वो कम हो जाता है वहीं इसका तीसरा फाइदा जो हमें होता है हमारे बजन को कम करने में तच्चे नारेल का सेवन करने से भूब कंट्रोल होती है साथ ही हमारा मेटाबॉलिजम भी तेज होता है नारेल खाने से सरीर में जमा एक्स्ट्रा चर्बी कम होने में भी हमें मदद मिलती है ऐसे में ये हमारे बजन को कंट्रोल में रखता है वहीं इसका चौता फाइदा जो होता है वो होता है ये हमें गर्मी से रहा दिलाता है दोस्तों अक्सर जादा तला भुना और मसालेदार खाने से पेट में गर्मी बढ़ जाती है ऐसे में नारेल का एक टुकड़ा खाने से हमें फाइदा मिलता है इससे पेट की जलन शान्त होकर ठंड़क का ऐसा सरीर को होता है वहीं इसका पांचवा जो फाइदा होता है वो होता है गर्म आवस्ता में प्रेगनसी में नारिल खाने से इम्मिन्योटी तेजी से बढ़ती है ऐसे में मा और गर में पल रहा बच्चा दोनों स्वास्थे रहते हैं जो भी महिलाएं प्रेगनन्ट हैं उन्हें कच्चे नारिल का जरूर शिवर्ण करना चाहिए छटा जो फाइदा होता है वो होता है ये हमें अच्छी नींद दिलाता है दोस्तो तनाव भरी जिन्दगी के करण बहुत से लोग अनिंद्रा से परिशान है ऐसे में इससे बचने के लिए आप लोग डिनर के 30 मिनट बाद एक टुकरा कच्चा नारल जरूर खाएं इससे आप लोगों का तनाव कम होगा और आप लोगों को गहरी निंद आने में भी मदद मिलेगी वही इसका साथवा फाइदा जो आप लोगों को होता है वो होता है पाचन शक्ति के लिए नारियल में फाइबर की बहुत अधिक मात्रा होती है इसके सेवन से आपकी पाचन सक्तित तेज होती है ऐसे में जिन भी लोगों को कब्ज, एसेटी या फिर अपच्छा पेट से जुड़ी कोई भी समश्चाए हैं उनसे आप लोगों का बचाव होता है तो दोस्तों ये थी आज की information की क्यों आप लोगों को कच्छा नारियल का सेवन करना चाहिए और कच्छे नारियल का सिर्फ एक टुकड़ा खाने से आप लोगों को कौन से फाइदे होते हैं तो उमीद करती हूँ आप लोगों को मेरे द्वारा बताई गई आज की information काफी ज़्यादा पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो helpful लगी हो वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को एक लाई जरूर कर दीजेगा वीडियो को शेर जरूर कर दीजेगा और अगर आप लोगों ने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजेगा तो चलिए मिलती हूँ बहुत जल्दी एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिए थैंक्यो फॉर वाचिंग माई वीडियो